नमस्कार साथियों, आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं MP board class nine NCERT science कक्षा नौवीं में विज्ञान से आज का हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, न्यूटन की गति का प्रथम नियम लिखिए विथ एग्जाम्पल। आपको यहाँ पे न्यूटन की गति का प्रथम नियम बताना है उदाहरण सहित। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, न्यूटन की गति के प्रथम नियम। तो न्यूटन की गति के प्रथम नियम अनुसार क्या हो जाएगा, यदि कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है तो वह स्थिर ही रहेगी, और यदि कोई वस्तु गतिमान अवस्था में है तो वह गतिमान ही रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल ना लगाया जाए। ठीक है, न्यूटन की गति का प्रथम नियम जड़त्व को प्रदर्शित करता है और इसे जड़त्व भी कहते हैं। ठीक है गाइस, देखो जैसे कि कोई वस्तु स्थिर है तो वो स्थिर ही रहेगी, ठीक, और अगर वो वस्तु गतिमान है, इस टाइप से गति कर रही है तो वो गतिमान ही रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल नहीं लगाया जाए। जैसे कि ये वस्तु स्थिर अवस्था में है, बाहर से मैं इसको फोर्स लगाऊंगा तो ये गतिमान अवस्था में आ जाएगी, और अगर ये गतिमान अवस्था में है इस टाइप से और मैं बाहर से फोर्स लगा के इसको रोक देता हूँ तो ये रुक जाएगी। ठीक है, बाकी जो वस्तु जैसी है वो वैसी ही रहनी चाहती है। ये हमें कौन बताता है, न्यूटन का प्रथम नियम बताता है। ठीक है गाइस, इसका एग्जाम्पल भी हम देख लेते हैं। तो इसका एग्जाम्पल क्या होता है समझ लीजिए। तो इसका एग्जाम्पल है, जब हम किसी बस में यात्रा कर रहे होते हैं और अचानक से बस के ब्रेक लगते हैं तो हम पीछे की ओर झुक जाते हैं। क्या होता है कि जब हम किसी बस में बैठे हुए होते हैं और अगर बस के ब्रेक लग जाते हैं तो क्या होता है, हम पीछे की ओर थोड़े से झुक जाते हैं। ठीक है, उसके बाद हम क्या देखते हैं कि जब बस अचानक से बस स्टार्ट हो जाती है, है ना, तो हम क्या होते हैं, आगे की ओर झुक जाते हैं। ठीक है, क्या होते हैं, आगे की ओर झुक जाते हैं। सॉरी गाइस, इसमें थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, थोड़ा आगे पीछे हो गया है। क्या होता है कि जब ब्रेक लगते हैं तो हम आगे की ओर झुक जाते हैं, और जब अचानक से बस स्टार्ट होती है तो हम पीछे की ओर झुक जाते हैं। ठीक है गाइस, थोड़ी सी मिस्टेक थी, मैंने यहाँ पे सुधार दी है। ब्रेक लगते हैं तो हम आगे की ओर झुकते हैं। सभी ने इसको भली भांति देखा होगा, बस में सभी ने सफ़र किया होगा। और जब बस एकदम से स्टार्ट होती है, अचानक से स्टार्ट होती है, तो क्या होता है कि हम थोड़े से पीछे की ओर झुक जाते हैं। तो इससे हमें क्या समझ में आता है कि यहाँ पे जो न्यूटन की गति का प्रथम नियम नियम फॉलो होता है। ठीक है गाइस, तो ये था आपका क्वेश्चन आज का इंपॉर्टेंट, न्यूटन की गति का प्रथम नियम। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, और अगर फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। गाइस आपसे रिक्वेस्ट थी, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। ठीक है गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.